ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। ब्रेक से पहले हम इस चुनावी माहौल में बनते बिगड़ते रिश्तों की बात कर रहे थे। झारखंड की बात कर लेते हैं, जहां कुछ करीबी अपने से बेगाने हो गए हैं और जो बेगाने थे वो उनके अपने हो गए हैं। हम बात कर रहे हैं दिशोम गुरु shibu soren की बहू जेएमएम विधायक Sita Soren की। जी हां, पूर्व मुख्यमंत्री Hemant Soren की भाभी Sita Soren अब shibu soren परिवार की जगह मोदी के परिवार के तौर पर जानी जाएंगी। उन्होंने दिल्ली में झारखंड बीजेपी प्रभारी लक्ष्मीकांत और पार्टी के महासचिव विनोद तावड़े की मौजूदगी में बीजेपी की सदस्यता ग्रहण की। Sita Soren ने पीएम मोदी और बीजेपी की नीति की जमकर तारीफ की और कहा कि मैं भी मोदी के परिवार में शामिल हो गई हूं। मैंने भी झारखंड में कई साल संघर्ष किया, चौदह साल जेएमएम में रही। मेरे ससुर और दिवंगत पति की अगुवाई में झारखंड अलग राज्य बना। झारखंड को झुकाना नहीं बचाना है, इसलिए मैं भाजपा में शामिल हुई हूं।
हम लोग आज चुनाव के दिनों में पहुंचे हैं और पूरा इंडिया से हमें सूचना मिल रही है कि लोग जो कैंडिडेट है भारतीय जनता पार्टी के ऊपर पूरे तरह से विश्वास रखते हुए इस महापरिवार में, मोदी जी के महापरिवार में आस्था और विश्वास को देखते हुए सभी कोई इस परिवार में जुड़ रहे हैं। कई मेहनत किए मेरे स्वर्गीय पति ने, संगठन बनाए, जल जंगल जमीन की रक्षा करने के लिए लड़ाई लड़ी, लेकिन उनकी लड़ाई अधूरी रह गई। इस बीच में क्योंकि जब मेरे स्वर्गीय पति जिंदा थे, उनका कहना भी था कि मैं राजनीति में आऊं, एमएलए बनूं और झारखंड का नेतृत्व करूं, लेकिन उनका सपना सपना ही रह गया। और उनके सपने को पूरा करने के लिए मैं झारखंड मुक्ति मोर्चा में विधायक रही, लेकिन कहीं ना कहीं इतने साल गुजारने के बाद भी जिस मुकाम तक हमें पहुंचनी चाहिए थी, क्योंकि 24 साल।
और ताकत भारतीय जनता पार्टी की बढ़ी है और आने वाले दिनों में लोकसभा के बाद जो तुरंत चुनाव होते हैं हरियाणा, महाराष्ट्र और झारखंड, उसमें इसका एक अलग असर तो दिखेगा। लेकिन चुनावी राजनीति छोड़कर भी मैं मानता हूं कि आदिवासी समाज के हित के लिए जो योजना आदरणीय मोदी सरकार की ओर से चलाई जाएगी, उसको और ताकत से आदिवासी के समाज के आखिरी तबके तक पहुंचाने में हम झारखंड में अभी शक्तिशाली हो रहे हैं।
Sita Soren के बीजेपी में शामिल होने पर झारखंड बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने क्या कहा, वो भी सुनिए।
देखिए, प्रभाव के और अभाव की बातें नहीं है। स्वाभाविक रूप से Sita Soren आई है तो एक तो जिस प्रकार से उन्होंने त्यागपत्र जो लिखा है उसमें से भावपूर्ण, तो देख करके लगता है कि अंदर से काफी व्यथित रही, पीड़ित रही और मजबूर होकर के उनको झारखंड मुक्ति मोर्चा छोड़ना पड़ा। वो पार्टी में आए तो उनको स्वागत है।
चलिए तो Sita Soren के दल बदल के परिस्थितियों को समझने का प्रयास करते हैं। सीधे रांची का रुख करते हैं। झारखंड संपादक अनुराग ठाकुर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अनुराग, भले ही Sita Soren shibu soren के परिवार से हैं, लेकिन अब राजनीतिक गलियारे में वो मोदी के परिवार के रूप में जानी जाएंगी। आखिर ऐसी क्या परिस्थितियां बनी?
जी दीपक, बिल्कुल Sita Soren ने एक तरीके से जेएमएम को और सोरेन परिवार को झटका दिया है। किसी को ये उम्मीद नहीं थी कि अचानक से वो इस्तीफा देंगी और बीजेपी में शामिल भी हो जाएंगी उसी दिन। हालांकि एक कयास हमेशा से लगाए जा रहे थे कि और जब Hemant Soren मुख्यमंत्री थे और उन तक भी ये सूचना पहुंची थी कि बीजेपी Sita Soren के संपर्क में है और ये आरोप हमेशा Hemant Soren या जेएमएम के विधायक हों या कांग्रेस के विधायक हों या मंत्री हों, वो आरोप लगाते रहे हैं बीजेपी पे कि Sita Soren पे बीजेपी हमेशा दाव खेलना चाह रही थी। और लेकिन इसमें अगर दीपक हम इसे समझने की कोशिश करें तो कहीं ना कहीं जेएमएम से ये गलती हुई है कि जब Sita Soren की नाराजगी थी, जब बसंत सोरेन को जिम्मेदारी दी गई थी कि Sita Soren को समझाना है Hemant Soren के जेल जाने के बाद, जब मंत्रिमंडल विस्तार होता है, जब सभी लोग राजभवन पहुंचते हैं, सब ये कयास लगाए जा रहे थे कि Sita Soren नहीं पहुंचेंगी, लेकिन उसे उन्हें उस वक्त समझा के राजभवन लाया गया था और वो पहुंची थी। जैसे तमाम बारह विधायकों की नाराजगी थी, वैसे ही Sita Soren की भी नाराजगी थी कि उन्हें मंत्रिमंडल में जगह चाहिए था। उन्हें ये बोला भी गया था, आश्वस्त भी किया गया था कि आपको मंत्री पद मिलेगा या कोई बोर्ड निगम की जिम्मेवारी दी जाएगी, लेकिन इतने दिन होने के बावजूद जब उन्हें नहीं मिला तो उनकी नाराजगी भी लाजमी थी और इस चीज को जेएमएम ने समझा नहीं, इस चीज को चंपई सोरेन ने समझा नहीं और जिसका खामियाजा जेएमएम को आज भुगतना पड़ा। हालांकि उस जब तक वो ज्वाइन नहीं की तब तक ये खबर आ रही थी कि उन्हें मनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन इसलिए उन्होंने इस्तीफा देते ही तुरंत बीजेपी का दामन थाम लिया। तो अब राजनीतिक गलियारों की अगर बात करें तो जेएमएम की मुश्किलें बढ़ेंगी, क्योंकि वो वहां से जामा से विधायक रही हैं, तीन बार विधायक रही हैं और कहीं ना कहीं अब बीजेपी में शामिल होने के बाद बीजेपी के लिए तो ये एक अच्छा उन्होंने मास्टर स्ट्रोक खेला है, लेकिन जेएमएम की मुश्किलें बढ़ेगी। और वहीं एक खबर यह भी आ रही है कि हो सकता है Sita Soren दुमका से चुनाव लड़ेंगी और यह भी खबर आ रही है कि Hemant soren भी दुमका से लड़ सकते हैं या kalpana soren. तो अब उनका सामना सीधे अपने देवर से होगा या अपनी देवरानी से होगा। तो ये अब सोरेन परिवार का जो अंतरकला था दीपक, वो सामने आ चुका है और इससे परेशानियां बिल्कुल बढ़ने वाली हैं जेएमएम, जेएमएम की और सोरेन परिवार की, क्योंकि वो सोरेन परिवार की बड़ी बहू रही हैं तो उन पे जिम्मेदारी भी थी और उन्हें काफी समझाया गया था, कई बार समझाया गया था। दिवंगत दुर्गा सोरेन की वो पत्नी है और उनका आरोप यही रहा है कि दुर्गा सोरेन जिस नीति और जिस सिद्धांतों के साथ जेएमएम को आगे ले जा रहे थे, वह नीति और वो सिद्धांत अब नहीं है पार्टी में और इसी वजह से वो पार्टी से इस्तीफा दे रही हैं। हालांकि जो मेन वजह है दीपक, मैं आपको बता दूं, वो मंत्री पद ही था और इसको लेके नाराजगी उन्होंने हमेशा रह रह के जाहिर की है। और दीपक, सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं, याद होगा कि जब Hemant soren दिल्ली से लौटे थे ईडी से गिरफ्तारी के जस्ट दो दिन पहले, और उन्होंने यहाँ पे विधायकों के साथ विधायक दल की बैठक बुलाई थी, उसमें एक नाम पे चर्चा हुआ था कि kalpana soren को विधायक दल का नेता चुन के मुख्यमंत्री के तौर पे पेश किया जा सकता है। लेकिन उस वक्त तुरंत पुरजोर विरोध किया गया था और वो विरोध करने वाली, सबसे ज्यादा विरोध करने वाली जो थी वो Sita Soren थी। मतलब घर से ही विरोध शुरू हुआ था कि kalpana soren क्यों बनेंगी मुख्यमंत्री, जबकि मैं इस परिवार की बड़ी बहू हूं। उन्होंने Hemant soren को भी साफ चिट्ठी लिखा था कि आप अपनी भतीजी, आप चाचा हैं दुर्गा सोरेन की दोनों बेटियों की, आप अपनी भतीजी के लिए कुछ स्टैंड लीजिए, आप मुझे मुख्यमंत्री बनाइए या अपनी भतीजी को मुख्यमंत्री बनाइए। तो ये सब विवाद जो था वो बढ़ता जा रहा था, जिसके बाद Hemant soren ने फैसला लिया कि चंपई सोरेन के नाम पर सहमति बनी, क्योंकि वो पुराने नेता हैं और सीनियर लीडर हैं, कद्दावर नेता हैं, और उनके नाम पर सहमति बनी और वो मुख्यमंत्री आज के डेट में राज्य के मुख्यमंत्री बने। नहीं, अगर उस वक्त Sita Soren ने ऑब्जेक्शन नहीं किया होता तो kalpana soren आज राज्य की मुख्यमंत्री होती। वहीं जिस तरीके से कल्पना सोरेन।
चलिए, तो विरोध के बीच कहीं ना कहीं उसी समय पड़ गए थे जब मुख्यमंत्री कौन बनेगा ये फैसला Hemant soren को लेना था और उस समय Sita Soren की नाराजगी बढ़ते बढ़ते इस स्थिति में पहुंच गई कि Sita Soren ने आखिरकार पार्टी छोड़ दिया और बीजेपी के साथ जुड़ गई। बहुत बहुत धन्यवाद अनुराग इन तमाम जानकारियों के लिए। newsroomlive में फिलहाल के लिए इतना ही। kashish news पर खबरों का सिलसिला चलता रहेगा, देखते रहिए kashish news।